नमस्कार साथियो मैं चंदन सिंग नयाल परियावरण प्रेमी मैं उत्राखंड के ने निताल जिले के उखलकाड़ ब्लोग के नाई गाउं से हूँ और मैं पिछले कई वर्सों से परियावरण के लिए काम कर रहा हूँ आप सब लोग जितने भी लोग यूटूब पे मेरे स अभी जो मौसम चल रहा है वह कई महनों से बारिस नहीं हृइए भर्फबारी में हूई हमारे चेत्रे में और अब्रमाए बढ़ा सूखा सा मौसम चल रहा है लेकिन सूखा मौसम होने के बार्ड भी जो मेरे प्लांटेशन हैं और जबंकि एसी जगा पर हम लोग ने बनाय कि अटिल मेरे पीछे और वहां पर हम लोग ने प्लाइटेशन पनाया तो हम दिखाते हैं कि पौधे पौधो में नई कोपल आ रहे हैं और आप पौधे पूरा सैक्सेस रेट है पौधों का बहुत अच्छा सेक्सेस रेट है यहां पर हम लोग ने जो बांज लगाओ बांज बचाओ का एक अंदोलन सुरू किया था उसके तहत हम ले यहां पर मुख्य रूप से जो बांज की प्रजाती है उसके खर्शू के पौधे बांज के पौधे फल्याट के पौ यह खर्शू के पौधे हैं जो बांज की ही एक प्रजाती होती है जिन में अभी नई कोपलें आई हुई हैं और पिछले कई माह से बारिश नहीं हुई उसके बाद भी यह पौधे सुरक्षित हैं और जहां पर हम लोगों ने यह पौधे लगाए हैं आप देख रहे होंग बिल्कुल सूखा एरिया है और इनके चारों और पूरा चीन का जंगल है आजकल फायर सीजन भी चल रहा है और फायर सीजन के चलते हमें इन पौधों की बार बार देख रेक करनी होती है जैसे ही चीड के पत्तों पत्ते पिरोल गिरता है वैसे ही हमें यह साप करना होता है ये पांगर का पोधा है देखिए और ये फिर खरसू का पोधा जिन में अभी नए पत्ते आई हुए हैं नए कोपलें आई हुई हैं इस प्रकार से और लगातार इन पोधों की देखरे खमे करने होती है ये खड़िक का पोधा है और जिन में अभी नए पत्तियां ही हुई हैं आप देख रहे होंगे पिछले कई महां से बारिश नहीं हुई उसके बाद भी ये पोधे हरे भरे हैं और बहुत सुन्दर ये पोधे लग रहे हैं इस प्रकार से यहाँ पर खरसू की प्रजाती नहीं पाई जाती परन्तु हमने बिभिन छेत्रों से लाकर यहाँ पर खरसू के पोधे लगाए हैं जो जल संग्रक्षन के लिए भी सायक होते हैं साथ ही बाच के पोधे हमने यहाँ पर लगाए हैं जो जल संग्रक्षन के लिए लापकारी होते हैं ये महेल का पोधा है जो खाने के काम आता है